फ्रेंड्स आजी आपने पासे आवी छेकलिया केरेंस सीरा पे कोटिंग मा आए छे अना ग्याडी 10 सज मैना जुननी छे ए गाइस बुड़ा प्रानूं और स्वागत आपका उमार एकोई नए वीडियो में उमार एकोई नए ब्लोग में अधी होब कि आप सब लोग अच्छा करे होगे और पुछ नया करें घुझ प्रदिव और रहुए और Az nuanced अच्छे से इबने किया होगा आपके फैमिली के साथ सेल्यप्रेट किया होगा आप आज हम लोग निखल गए एक लोकेशन के लिए किया निकल गए और किसले गए वह आपको आगे वीडियो में पता चल जाएगा सो इसी उड़े में बने रहना और आज अभी टेंपरेचर हो रहा है अराउंड 35 डिग्री के असपास सो अभी दिरे दिरे गर्मी बढ़ गई है ठंडी दिरे दिरे जा रही है सो यही अपडेट है विधर के बारे में आज हम लोग पहुंच गए हैं गांधी नगर सेक्टर 28 में जो की पढ़ता है यह अराउंड जो डिलर्शिप वाला एरिया में आपको दिखा आथा किया सोरूम के टाइम पर सर्विस देशन पर जो हम आपने विडे बनाया था उसी लोकेशन पर थोड़ा आगया होगे तो आपको यह मिल जाएगा आज हम हमारी किया कारण्स को लेके काम करवाने आए वन्स वह काम हो जाता है तो हम आपको उसका डेटेलिंग विडियो बन आपको आपको अबने रहे ना सिरमी कोटिंग मा एच, अना गाडी ॉपकर कोटिंग हो दससे दो . अज़े आपने गाड़े उपर ग्रेफेड्र न उफ क Julius Siddacter पाती एचू सिरमी कोटिंग केरेदा , अमारा सिरमी सिरमी कोटिंग का फाइता भर्ह защ ? छता पוהण, हुँन तमने दरे ग गाड़ीमा नवा नवा फायदा बताउती रहिज तमने गाड़ीमा केवे सडोन अथि लागते, जो तमने सिरामे कोटिंग कराई उथ जो तमने गाड़ी वाइड असे तो आगर जेता एमा यलो शेर पण नहीं करे जो तमे पन तमारी गाडीने नवी रखवा माकता हुई तो सिरामी कोटिंग जरूर थी कराओ जो जेधी करीने तमारी गाडीनी शाइनें मेंटेन बहती होई छे तमारा इंस्टाग्राम उपर नवा नवा वीडियो जो अन्ने सिरामी कोटिंग ना फाइदा सूचे एक का डिटेलिंग कपल गांदी नगर मां अमारा वीडियो ने फोरो पर जो और लाइव पर कर जो लुटिंग बेनेफेट यह है कि अगर वाइड कलर की कार थो वाइड कर के अंदर पाइंज जाते हुए उसमें येलो शेड आ जाता है तो सिरामिक कोटिंग करने के बाद ये यलो शेड नहीं आएगा, आपकी गाड़ी हरोद नहीं जैसी मेंटें रहेगी एक तो बर्ड डोपिक होते है ये वाइड कलर तो ठीक है, कुछ कलर्स होते है, ब्लैक कलर्स होते है, रेल कलर्स होते है उसके अंदर क्या बर्स टोपिंस होते हैं तो उसके दब्बे छोड़ जाता है अगर सिरा में कराब होगा तो यह सब इश्यू नहीं आएगा आपकी गाड़ी डेली मेंटल डेली भी हरोज ऐसी लगेगी जैसे सुरों उससे नहीं छोड़ा के लाए हम और अब आप कुछ बता रहे थे कई लोग क्या करते हैं कि गाड़ी तो खरेद लेते हैं सिरा में कोटिंग भी कर वाते हैं लेकिन प्लास्टिक पर्स को भूल जाते हैं और आगे ज़के क्या होता है कि प्लास्टिक बेस पर बेद ड़ने साच आती हैं keयन कर सो मिट हम उसका भी सिरा में कोटेंक करते हैं, ज़लास को एक पोटिंग भी करते हैं ताकि बारिष आके बाडिश तबे पानी नहीं तो संब्स एक दाएगा यanted hard up to bırak को सार में वो श् علي का थो agriculture कौटेंगों इस लिए प्लास्टीक reckless तो डिटेल में इंफॉर्मेशन दी कि क्यों करवाना चाहिए और क्या-क्या इसके बेनिफिट है और मेंटेनस के बारे में थोड़ा बहुत ही कि हमें कब कब करवाना चाहिए लाइक यहली बेस पर करवाना चाहिए शिक्स मन्स बेस पर करवाना चाहिए रहसे तो शिक्स मन् कोटिंग का मेंडेनर्स कोट होते हैं अगर आपने तीन साल का करवाया हैं तो हर साल में हम उनको एक बार बुलाते हैं ताकि गाड़ी उनकी नई जैसी लगते अच्छल के तो ब्सक्राइब आज हम लोग आये थे फाइनल डेस्तिनेशन वैं आपने यह लोकेशन्स पहले देखा होगा पला सी boule भ्मगवल है करवाने थोड़ा इसमें हमने करवा हैं ग्राफिन कोटिंग यह प्लास्टिक कोटिंग और ग्लास कोटिंग यह तीनों चीज करवा ही है यह जानते हैं यह जो इनके ओनर है उनका यह बिजनेस कैसे स्टार्ट हुआ मेरा नाम पॉलक कापड़िया है हम पिछले आग सर्शिस बिजनेस में लगे पूले हैं ओके अभी अगर किसी को आना हो यहां पर सिरा में कोटिंग के लिए यह तो पर ग्राफिन कोटिंग के लिए यह मरीन के लिए तो आपका कितना स्टार्टिंग प्राइज रहता है तो व हम 10 अजाचे स्टाट करते हैं फिर तीन साल का होता है पांच साल का होता है साथ साल का होता है ग्रेफेंड मरीन कस्टमर को हम डेमू भी दिखाते हैं इनका कहना यह है कि आप जैसा बजेट रखो के उसी साब से आपको क्वालिटी मिलेगी और आपको वन येर से लेके एड्रेस डाल होगा तो आप उनके कॉंटेक करके यहां पर आ सके बट प्रायर अपोइंट मेंट लेके आना पड़ेगा बिकॉस इनके पास अल्रडी काफी प्रोजेक्स रहता है तो आपको यही ध्यान रखना है बाकि यहां पर आओगे तो आपको अच्छी सर्विस मिले करेंगे सो यही हमारा आज का वीडियो था सो अभी हम लोग आपको जल्दी मिलते हैं घर पे जाके